तो आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि आप duelist किस तरीके से बना सकते हैं। बहुत सारे लोगों का कमेंट था कि आप सर duelist में बताइए कि मैं duelist किस तरीके से बना सकता हूं। तो welcome guys, मैं हूं आपका दोस्त MRK और आप देख रहे हैं आशा सहायता समूह।
यदि आप आशा सहायता समूह के वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन में क्लिक मार के आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये जो बेल आइकन नज़र आ रही है इस पर आप क्लिक मार करके इसमें आप ऑल में क्लिक मार लीजिए ताकि मैं जो भी नए वीडियोस अपलोड करूंगा उसे आप सबसे पहले देख सकते हैं।
तो duelist बनाने से पहले आपको पांच बातों का ध्यान रखना पड़ता है। नंबर वन, duelist में आप उन उन बच्चों का नाम चढ़ाएंगे या उन उन लोगों का नाम चढ़ाएंगे, गर्भवतियों का नाम चढ़ाएंगे जिन जिन को पिछले महीने में सुई नहीं पड़ा था, मतलब किसी कारणवश वो लोग छूट गए थे या बीमार थे या कहीं चले गए थे, गांव से बाहर थे, तो उन लोग का नाम सबसे पहले आप duelist में चढ़ाएंगे। नंबर टू, उन लोग का नाम चढ़ाएंगे जिन जिन को पिछले महीने में सुई पड़ा था और उन लोगों को इस महीने में अगला वाला सुई पड़ने वाला है। जैसे पिछले महीने में जिन जिन को पेंटा फर्स्ट पड़ा था उनको पेंटा सेकंड पड़ेगा, जिन लोगों को पेंटा सेकंड पड़ा था उन लोगों को पेंटा थर्ड पड़ेगा और जिन जिन को टीटी फर्स्ट पड़ा था उन लोगों को टीटी सेकंड पड़ेगा। नंबर तीन, आप लोगों को उन बच्चों का नाम चढ़ाना है जिन जिन को पेंटा फर्स्ट, मतलब जिन जिन का डेढ़ महीना हो गया जन्म का, उन लोगों का नाम चढ़ाना है जिन जिन को पेंटा फर्स्ट पड़ने वाला है। नंबर चार, उन लोग का नाम चढ़ाएंगे जिन जिन को नौ महीना या फिर सोलह से चौबीस माह या फिर पांच से छह साल वर्ष वाले बच्चों को इंजेक्शन पड़ेगा। जैसे नौ माह में खसरा पड़ता है उन लोग का नाम चढ़ाएंगे, सोलह से चौबीस माह में डीपीटी खसरा पड़ता है मतलब खसरा सेकंड पड़ता है उन लोग का नाम चढ़ाएंगे। जो पांच से छह साल के अंतर्गत जो जो बच्चे हैं उनको डीपीटी इंजेक्शन लगता है उन लोग का नाम चढ़ाएंगे। नंबर पांच, इसमें उन उन गर्भवतियों का नाम चढ़ाना है जैसे जिन जिन को टीटी फर्स्ट पढ़ने वाला है या टीटी बूस्टर पढ़ने वाला है। और साथ ही में यदि कोई लड़का लड़की है जिसे दस साल हो रहा है या सोलह साल हो रहा है, इनके बीच में इन लोग को टीटी पड़ता है तो उन लोग का भी नाम चढ़ा सकते हैं। और साथ ही में उस बच्चे का नाम चढ़ाएंगे यदि जिस बच्चे को बीसीजी पढ़ने वाला है, मतलब जो बच्चा घर में ही पैदा हो गया है उसका नाम चढ़ा सकते हैं बीसीजी के लिए। तो इन पांचों बातों को आपको ध्यान में रख करके duelist बनाना पड़ता है। तो आपको स्क्रीन में ले आके दिखाते हैं कि आप किस तरीके से duelist बना सकते हैं।
तो ये रहा एक duelist है, इसमें देख लेता हूँ सबसे पहले। ये देखिए नंदनी कुमारी को नहीं पड़ा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ देखिए इसको पेंटा सेकंड पड़ा तो पेंटा थर्ड पड़ेगा। उसके बाद पेंटा फर्स्ट इसको पड़ा, पेंटा सेकंड। तो अब duelist बनाने से पहले यहाँ नंबर वन पे है संबंधित उप स्वास्थ्य केंद्र का नाम, तो यहाँ उप स्वास्थ्य केंद्र का नाम डाल देंगे। हाँ, उसके बाद है सत्र स्थल का नाम, तो यहाँ सत्र जो भी है मतलब जगह का नाम, जिस जगह से आप बिलोंग करते हैं, जो भी क्षेत्र आप चलाते हैं उसका नाम लिखना है यहाँ सेकंड नंबर पे।
उसके बाद यहाँ है दिनांक, जिस दिन आप duelist बना रहे हैं उस दिन का दिनांक डाल देंगे। जैसे आज 24 तारीख है जनवरी 2021 है, आज मैं duelist बना रहा हूँ तो आज का डेट डाल देता हूँ। उसके बाद नीचे है जिस दिन अगले महीने में आपका टीकाकरण पड़ने वाला है, यदि नहीं पता है तो सिर्फ दिन का जगह छोड़ देंगे, बाकी महीना दो, दूसरा महीना और 2021 लिख देता हूँ मैं। अब जिस दिन होगा उस दिन का डेट डाल दूंगा। प्रखंड का नाम यहाँ डालने का है, सबसे ऊपर यहाँ प्रखंड का नाम डाल देता हूँ। उसके बाद एएनएम का नाम डालने का है, यहाँ एएनएम का नाम डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ है आंगनबाड़ी का नाम, तो आंगनबाड़ी का नाम जो भी है वो डाल देता हूँ मैं यहाँ। उसके बाद यहाँ आशा का नाम डालने का है, यहाँ आशा का नाम लिखना है। उसके बाद नीचे जीविका सदस्य मतलब जो सेविका है उसका नाम लिखना है यहाँ पे। तो उसके बाद नंबर वन पे सबसे पहले जो पिछले महीने में छूट गया था उसका नाम चढ़ाऊंगा मैं। उसके बाद जिस जिसको इस महीने में दूसरा इंजेक्शन पड़ने वाला है उन लोग का नाम चढ़ाऊंगा। उसके बाद जिनको पेंटा फर्स्ट पड़ने वाला है उसका नाम चढ़ा लेता हूँ मैं। अब नौ महीने वाला, उसके बाद सोलह से चौबीस माह वाला और पाँच से छः साल वाला बच्चों का नाम चढ़ाता हूँ। अब लास्ट बारी है टीटी वाले की, उसके बाद जो भी बीसीजी वाला है उन लोग का नाम चढ़ाता हूँ। उसका नीचे नाम है जो भी बच्चा टीका देने से छूट जाता है तो उसका कारण क्या था, गांव से बाहर, बीमार, इनका टीका बाहर लिया हो या अन्य कोई और सा वजह।
तो यहाँ है duelist के आधार पर चौदह लोगों का नाम है, तेरह को पड़ा है और प्रतिशत तिरानवे प्रतिशत निकल रहा है और तिरानवे प्रतिशत का दो सौ रुपया बनता है। तो यहाँ प्रतिशत निकालना सिखाते हैं, चौदह लिखना है, उसके बाद भाग दे देना है जितने को पड़ा सुई, उसके बाद गुणा कर देना है सौ से, आपका प्रतिशत निकल जाएगा। तो इस तरीके से आप प्रतिशत निकाल सकते हैं। यहाँ आशा का साइन है, हस्ताक्षर है, उसके बाद यहाँ आशा फैसिलिटर साइन करेगी, उसके बाद एएनएम साइन करेगी। तो इस तरीके से आप duelist भर सकते हैं। फिर मिलेंगे दूसरे वीडियो में, तब तक आप देखते रहिए आशा सहायता समूह।